Hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। ओके, सो कैसे हैं आप लोग, पढ़ाई कैसी चल रही है? बढ़िया चल रही है। सबसे पहले ये बताओ कि इसके पहले वाला वीडियो देखा कि नहीं देखा, और ये चैप्टर पढ़ना स्टार्ट किया कि नहीं स्टार्ट किया। ओके, देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां पे मोशन की शुरुआत हो रही है। ओके, यहां पे मोशन स्टार्ट हो रहा है। अगर यही चैप्टर स्किप कर दोगे तो आगे जाके बहुत प्रॉब्लम होगा, क्योंकि आगे circular motion, rotational motion, oscillation, okay, ये सारे मोशन पढ़ने हैं, वेव मोशन। सो ये बेसिक है, तो इस पे अच्छे से ध्यान दो। ओके, ऑलरेडी हमारे पास तीन, अ, वीडियो अवेलेबल है, वो तीन लेक्चर्स देख के आओ और यहां पे डायरेक्टली जंप करो। ओके, सो फटाफट अपना बुक और पेन लेके बैठ जाओ। आज का हम लोग टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, which is nothing but a relative motion. Okay, last time मैंने तुमको बताया था, लास्ट टाइम हम लोग ने खत्म किया था, क्या खत्म किया था हम लोग ने? मोशन इन टू डायमेंशन खत्म किया था। मैंने बोला था कि आज हम लोग बात करेंगे उसका ही example, that is nothing but a projectile motion and circular motion. तो उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक है, that is called relative motion. Actual में छोटा सा टॉपिक नहीं है, बहुत बड़ा टॉपिक है, बट हमारे बुक में बहुत छोटा सा टॉपिक है, तो इसको हम लोग फटाफट खत्म कर लेंगे। ओके, सो क्या होता है रिलेटिव मोशन? देखो, आ, लाइक देखने जाओ तो कोई भी चीज एब्सोल्यूट नहीं है। ओके, आइंस्टाइन की एक छोटी सी थियरी है, ओके, बहुत छोटी सी नहीं है, बहुत बड़ी थियरी है। लाइक वो जो थियरी थी, उन्होंने बोलते हैं ना फिजिक्स पूरा पलट दिया। That is, तुम लोगों को पता होगा, यस और नो। ओके, रिलेटिविटी बोलते हैं हम लोग, theory of relativity. Okay, so उन्होंने क्या बोला कि यूनिवर्स में कोई चीज एब्सोल्यूट है ही नहीं, सारी की सारी क्या है, सारी की सारी किसी विथ रेस्पेक्टिव मोशन में है, है ना। तो रिलेटिव का मतलब ही यही होता है। लाइक जब हम लोग कभी ट्रेन में ट्रैवल करते हैं, तो ट्रेन में जब हम ट्रैवल कर रहे हैं तो हमको वो जो पेड़ है वो पीछे की तरफ जाते हुए दिख रहा है, यस और नो। अब वो पेड़ वहीं पे स्टेशनरी है, बट विथ रेस्पेक्ट टू जो ट्रेन में बैठा है उसके हिसाब से वो पीछे जा रही कि नहीं जा रही है। So that is nothing but a relative motion. Okay, with respect to चीजें चेंज होती हैं। Okay, so let us consider कि दो बॉडी है, ये बॉडी ए है और ये बॉडी बी है। ओके, अगर मेरे को इसका रिलेटिव वेलोसिटी डिफाइन करना रहे तो कैसे डिफाइन करूंगा? मान लो कि अगर बॉडी ए है उसकी वेलोसिटी है वी ए और बॉडी बी है उसकी वेलोसिटी है वीबी, मान लो। ओके, और मुझे किसी ने पूछा कि velocity of, velocity of body A with respect to B, तो what is the velocity of A with respect to B? भाई ए कितना स्पीड से जाएगा बी के, हाँ या ना, ए कितना स्पीड से जाएगा with respect to B, that is nothing but, that is nothing but V A minus V B, है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं वी ए बी।
यही सेम चीज मैं body B with respect to A कर सकता हूं। अगर मैं देखने जाऊं body B with respect to A क्या हो जाएगा, अगर हम लोग ध्यान से देखें तो that is V A, not V A, V B, V B A is equals to velocity of B minus velocity of body A. मतलब एक बॉडी का velocity with respect to another body. Okay, like अगर ऑब्जर्वर रेस्ट पे है, ऑब्जर्वर रेस्ट पे है तो क्या हो जाता है, तो एक जो बॉडी है वो हमेशा क्या हो जाती है, एक बॉडी क्या हो जाती है, एक बॉडी डायरेक्टली जीरो हो जाती है उसकी वेलोसिटी, इसीलिए हम लोग कंसीडर नहीं करते। बट जैसे हमने बताया कि भाई हर एक चीज रिलेटिव है, हर एक चीज क्या है, रिलेटिव है। तो जब रिलेटिव की कहानी आती है तो ऑलवेज रिमेंबर कि हम जब वेलोसिटी निकालते हैं तो हम रिलेटिव वेलोसिटी निकालते हैं, and that relative velocity is nothing but a velocity of one object with respect to velocity of another object. कैसे निकालेंगे भाई, एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी दूसरे ऑब्जेक्ट के वेलोसिटी से माइनस कर देंगे, सिंपल। ओके, समझ में आया सबको? Everyone, this is nothing but a basic concept of relative motion. इससे ज्यादा तुम्हारे बुक में दिया हुआ नहीं है, इसलिए मैं इससे ज्यादा डिटेल में जाने की कोशिश नहीं करूंगा। ओके, क्लियर, समझ में आया एवरीवन? पक्का? ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज का मेन टॉपिक जिसके लिए हम लोग ने ये किया है। सो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे projectile motion. Okay, projectile motion is one of the important motion है। ओके, बिकॉज हम लोग कभी भी पत्थर फेंकते हैं, कभी भी बॉल को किक करते हैं, so these are nothing but a projectile motion. It is a part of two dimensional motion. यहां पे क्या हो रहा है, जो मोशन हो रहा है वो दो डायमेंशन में हो रहा है, X axis as well as Y axis. भाई जब हम लोग बॉल को किक करते हैं तो बॉल को किक करते हैं तो बॉल आगे भी जा रही है एज वेल एज ऊपर भी जा रही है, हाँ या ना? तो इसलिए projectile motion is the example of two dimensional motion. So what is projectile motion? Any object in flight after being thrown with some velocity under the influence of gravity. हम लोग यहां पे कंसीडर करेंगे कि भाई सिर्फ वो मोशन जब स्टार्ट होता है तो स्टार्ट होने के बाद उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा, सिर्फ वो ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में है। मतलब मैंने ये, अ, पेन को फेंका, फेंकने के बाद इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा, याद रखना। एयर रेजिस्टेंस, कोई विस्कस फोर्स, ओके, या फिर कोई एयर ड्रैग, कुछ भी नहीं लगने वाला है। क्लियर, बात समझ में आई? तो ही उसको हम लोग प्रोजेक्टाइल कंसीडर करेंगे। ओके, सो एक प्रोजेक्टाइल का अगर सिंपल ग्राफ देखें तो कुछ ऐसा बनता है। मान लो ये मेरा एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, ये वाई एक्सिस, ओके, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। मैंने कोई भी ऑब्जेक्ट फेंका, कोई भी ऑब्जेक्ट फेंका तो सिंपली हम लोग ने ऑब्जर्व किया है कि वो ऐसे ही ट्रैवल करता है, हाँ है ना, इसी डायरेक्शन में हमेशा वो ट्रैवल करता है। लेट अस कंसीडर कि वो ऑब्जेक्ट हम लोग ने कुछ इनिशियल वेलोसिटी यू से फेंका है एंड कुछ इनिशियल एंगल थीटा से फेंका है। तो यहां पे यू को क्या बोला जाता है, यू को बोला जाता है प्रोजेक्टाइल वेलोसिटी, प्रोजेक्टाइल वेलोसिटी।
और थीटा को क्या बोला जाता है? थीटा को बोला जाता है angle of projection, angle of projection, clear? या फिर प्रोजेक्टेड एंगल बोल लो या फिर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन बोल लो। ओके, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब यहां पे क्या ध्यान देना है कि अगर हम लोग एक्स एक्सिस की बात करेंगे, देखो यहां पे मैं वेलोसिटी को दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर सकता हूं। वेलोसिटी का पहला कंपोनेंट क्या हो जाएगा, एक कंपोनेंट हो जाएगा u cos theta और एक कंपोनेंट क्या हो जाएगा along y axis, that is u sin theta. तो खाली इस चीज का ध्यान देना कि अगर हम लोग एक्स डायरेक्शन की बात करेंगे तो एक्स डायरेक्शन में हम लोग वेलोसिटी u कंसीडर नहीं करेंगे, हम लोग कंसीडर करेंगे u cos theta, और y डायरेक्शन में हम लोग वेलोसिटी कंसीडर करेंगे u sin theta. U नहीं, याद रखना, क्योंकि हम लोग इसको क्या करने वाले हैं, रिजॉल्व करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं, रिजॉल्व करने वाले हैं। हाँ या ना, समझ में आया एवरीवन, पक्का? सो जब कभी भी हम लोग x डायरेक्शन की बात करेंगे तो velocity will be u cos theta, अगर हम लोग y डायरेक्शन की बात करेंगे तो velocity will be u sin theta. ये बेसिक चीजें हैं, ये बेसिक चीजें समझोगे तो ही आगे का पार्ट समझ में आएगा, पक्का? आगे बढ़ूं, एग्जांपल अगर देखना चाहोगे तो एग्जांपल में जैसे हम लोग ने बताया throwing a stone, kicking a ball, okay, yes और no, these are the example. ऐसे बहुत से एग्जांपल है। जो हमारा फ्लाइट है वो टेक ऑफ लेता है, that is also a projectile motion. But again मैंने बताया जो फ्लाइट टेक ऑफ ले रहा है उसमें एक्सटर्नल इंजन इन्वॉल्व है, इसीलिए हम लोग उसको प्रोजेक्टाइल में कंसीडर नहीं करते। ओके, एरो देखा ना, बो एंड एरो चलाते हैं, that is also a projectile motion. Okay, gun is also a projectile motion. गोली मारते हैं ना, अब तुम लोग बोलोगे सर गोली मारते तो सीधा जाता है, ना ना ना, सीधा जाने के बाद जब उसका एनर्जी लॉस हो जाता है तो ऑब्वियसली वो प्रोजेक्टाइल मोशन करता है, तब वो ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में आ जाता है। हाँ या ना? जब तक उसके पास एनर्जी है तब तक वो स्ट्रेट लाइन मोशन कर रहा है, बट जैसी उसकी एनर्जी खत्म हो रही है, जैसी उसकी एनर्जी खत्म हो रही है भाई ग्रेविटी उसको कहां नीचे लेके जा रही है ना, तब प्रोजेक्टाइल मोशन बन रहा है वो। बात समझ में आया एवरीवन, पक्का? चलो next, one of the most important topic, that is nothing but a equation of projectile, that is nothing but a equation of projectile. Okay, what is equation of projectile? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और या फिर क्वेश्चन आता है कि प्रूव दैट कि projectile follow the parabolic path. ये दो क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कैसे करना है यहां पे समझो। तो हम लोग कंसीडर करेंगे, हम लोग क्या कंसीडर करेंगे, हम लोग एक, आ, प्रोजेक्टाइल मोशन कंसीडर करेंगे in a graph, that is x axis और वाई एक्सिस, जिसका इनिशियल वेलोसिटी क्या है, u। अगेन इनिशियल वेलोसिटी u है तो ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, तुम लोग बताओगे फटाक से, वीडियो पॉज करो, ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा along x axis, that is u cos theta, हाँ या ना? Along this axis that is u sin theta, हाँ या ना? मेरे को मिल गया along x axis u, along y axis u sin theta, u cos theta, u sin theta. Okay, so हम लोग यहां पे दोनों को मोशन को अलग-अलग रखेंगे, दोनों मोशन को अलग-अलग। सबसे पहले x डायरेक्शन की बात करेंगे, तो अगर x डायरेक्शन की बात करेंगे तो x डायरेक्शन में क्या होगा, देखो जरा ध्यान से।
ओके, एक्स डायरेक्शन में बात करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन क्या बन जाएगा, that is x. X direction का डिस्प्लेसमेंट क्या बन जाएगा, that is x. Velocity in x direction क्या बन जाएगा, that is u cos theta, हाँ या ना। तो अगर मैं देखने जाऊँ time, time taken by the projectile to reach here क्या होगा भाई, टाइम क्या ही होता है, टाइम होता है distance divide by speed. Distance क्या ही है, डिस्टेंस मेरा एक्स है, स्पीड क्या ही है, स्पीड है u cos theta. तो मेरे को यहां से टाइम कितना मिल गया, टाइम मिल गया x u cos theta. अब लास्ट वाला वीडियो, इसलिए मैंने बोला कि लास्ट वाला वीडियो देख के आओ। अब लास्ट वाले वीडियो में हम लोग ने डिस्कस किया है कि भाई वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्प्लेसमेंट सब अलग-अलग होंगे एक्स और वाई के लिए, बट टाइम क्या होगा, टाइम दोनों के लिए सेम होगा। भाई बॉडी जितना यहां जाने के लिए लगेगी, बॉडी उतना ऊपर जाने के लिए भी टाइम लेगी ना। अब मान लो कि मैंने इसको यहां से फेंका, तो बॉडी जितना टाइम यहां पे आने के लिए लेगी, बॉडी उतना ही टाइम तो ऊपर आने के लिए भी लेगी ना। तो टाइम दोनों एक्सिस में सेम होता है, ये चीज का ध्यान रखना। ओके, अब यहां पे मेरे को टाइम मिल गया, अब मैं क्या करूंगा, वाई डायरेक्शन कंसीडर कर लूंगा। तो वाई डायरेक्शन इसको साइड में रख देते हैं थोड़ा सा, तो इसको थोड़ा सा साइड में कर दो। आप कंसीडर करो वाई डायरेक्शन। वाई डायरेक्शन क्या हो जाएगा देखो जरा, तो वाई डायरेक्शन की अगर हम लोग बात करेंगे तो मेरा डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा S Y is equals to Y, हाँ है ना। वेलोसिटी क्या हो जाएगा, U Y is equals to that is u sine theta, okay. और एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा वाई डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन हो जाएगा जी और लेस से माइनस जी, क्योंकि ऊपर की तरफ जा रहे हैं, हाँ या ना, लेस से माइनस जी जो कि ऊपर की तरफ जा रहे हैं, बराबर। बात समझ में आया? एक्सेलरेशन याद रखना, क्यों जी लग रहा है, क्योंकि ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगेगा इसके ऊपर। Okay, now consider the second equation. Second equation क्या हो जाएगा, consider second equation. Second equation क्या है देखो जरा, तुम लोग बताओ, वीडियो पॉज करो। सेकंड इक्वेशन जिसने जिसने पहले वाला वीडियो देखा है उसको पता होगा second equation. So that is S equals to U T plus half A T square, हाँ या ना। सो क्या हो जाएगा देखो जरा, वाई डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो यहां पे वाई आ जाएगा, यहां पे भी वाई आ जाएगा, यहां पे भी वाई आ जाएगा। तो एस वाई क्या है, that is Y, U Y क्या है, that is u sine theta, and time क्या है, मैंने बताया भाई टाइम दोनों के लिए सेम होगा। यहां पे हम लोग ने टाइम ऑलरेडी निकाला है, that is x u cos theta upon u cos theta, हाँ या ना। यहां पे क्या हो जाएगा, माइनस हाफ। अब बोलोगे माइनस कहां पे आया, देखो ए वाई क्या है, ए वाई माइनस जी है ना, तो यहां पे माइनस आ गया। टी अगेन क्या है, एक्स अपॉन यू, तो क्या हो जाएगा x by u cos theta का होल स्क्वायर, बराबर। क्या हो जाएगा देखो जरा, यहां से u और u get cancel, U और you get cancel, क्या मिलेगा? Sine by cos, that is tan x. तो यहां पे मिलेगा tan theta into x. यहां पे क्या मिलेगा देखो जरा ध्यान से देखो, कुछ कैंसिल तो हो नहीं रहा, माइनस ऊपर क्या रहेगा g, नीचे क्या रहेगा two u square cos square theta, बाजू में क्या हो जाएगा, बाजू में जाएगा x square. This is nothing but a general equation of projectile, this is nothing but a general equation of projectile. याद कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। That is y is equals to tan theta x minus g by u square cos square theta, and this is nothing but a equation of projectile. Okay, और यही पैराबोलिक इक्वेशन है। Okay, this equation represent the parabola, this equation represent the parabola. That's why ये जो पाथ होता है, जो प्रोजेक्टाइल पाथ होता है, वो पैराबोलिक पाथ होता है। तो अगर एग्जाम में आता है कि शो that कि projectile path is a parabolic path, just you have to derive the same formula, same equation derive करना है और लास्ट में लिख देना है कि ये जो इक्वेशन है ये एक पैराबोलिक इक्वेशन है। मतलब अगर इसको जनरल फॉर्म में लिखना चाहोगे तो ऐसा लिख सकते हो, y is equals to ax minus bx square. A आ जाएगा मेरा tan theta और b आ जाएगा मेरा पूरा का पूरा g by two u square cos square theta. तो this is nothing but a equation of parabola, this is equation of parabola. That's why the projectile is nothing but a, जो प्रोजेक्टाइल पाथ है वो एक पैराबोलिक पाथ है, जो उसका ट्रैजेक्टरी है, ट्रैजेक्टरी बोले तो जो पाथ वो कवर कर रहा है वो एक प्रोजेक्टाइल पाथ है। क्लियर? बात समझ में आया कैसे किया डिराइव इक्वेशन? पक्का इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूं, पक्का। आगे बढ़े, आगे और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is nothing but a time of flight. That is nothing but a time of flight. भाई टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है? तो टाइम ऑफ फ्लाइट समझने से पहले दो टाइम समझो, that is called time of ascent as well as the time of descent. Time of ascent क्या होता है भाई? यहां से यहां जाने का टाइम, मतलब असेंडिंग का टाइम। टाइम ऑफ डिसेंट क्या होगा? डिसेंडिंग का टाइम, मतलब यहां से मान लो कि यहां पे एक पाथ, ये एक प्रोजेक्टाइल का ग्राफ है, तो यहां से यहां that is called time of ascent, यहां से यहां that is called as time of descent, बराबर। टाइम ऑफ एसेंट मतलब अपने मिनिमम पोजीशन से मैक्सिमम हाइट जाने के लिए जो टाइम लगता है that is called time of ascent, और मैक्सिमम से वापस नीचे आने के लिए लगता है that is called time of descent. Okay, और इत्तेफाक से ये दोनों सेम होते हैं because दोनों डायरेक्शन, दोनों में भाई ग्रेविटी का इन्वॉल्वमेंट है। ओके, एक्सटर्नल कोई भी फोर्स नहीं है, कोई भी एयर रेजिस्टेंस नहीं है, मतलब ये पेन को अगर ऊपर जाने के लिए तीन सेकंड लग रहा है तो नीचे आने के लिए भी तीन सेकंड लगेगा, under the influence of gravity, under the influence of gravity. अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स आ गया तब नहीं, अगर सिर्फ ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में है तो ऊपर जाने के लिए भी तीन सेकंड, नीचे आने के लिए भी तीन सेकंड, क्योंकि हम लोग एयर रेजिस्टेंस को ना के बराबर पकड़ते हैं। क्लियर समझा? तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बोल सकते हैं कि भाई जो टाइम ऑफ फ्लाइट होता है वो एक्चुअल में टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट का क्या होता है, एडिशन होता है, because the time of flight is nothing but the time taken by the projectile to complete its trajectory.
पूरे ट्रैजेक्टरी को कंप्लीट करने के लिए जो टाइम होता है that is called time of flight. पूरे ट्रैजेक्टरी को कंप्लीट करने के लिए जितना टाइम लगता है that is called the time of flight. Clear? बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? आगे बढ़ूं? पक्का? चलो, सो यहां पे हम लोग इक्वेशन डिराइव करेंगे। तो कैसे डिराइव करेंगे? तो हम लोग सबसे पहले निकालेंगे टाइम ऑफ एसेंट। क्या निकालेंगे? टाइम ऑफ एसेंट। कैसे निकालेंगे टाइम ऑफ एसेंट? सो मान लो कि बॉडी यहां से यहां जा रही है, ओके। अब देखो यहां इसके पास दोनों वेलोसिटी है ना, यहां इसके पास दोनों ही वेलोसिटी है, दैट इज ये मान लो इनिशियल वेलोसिटी u हो गया, ये हो गया थीटा, तो ये हो जाएगा u cos थीटा और ये हो जाएगा u sin theta. But at the highest position, यहां पे देखो, यहां पे सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रहेगा, that is u cos theta. यहां पे वर्टिकल वेलोसिटी एब्सेंट रहेगा क्योंकि बॉडी इसके ऊपर तो नहीं जा रही ना। जब बॉडी इसके ऊपर नहीं जा रही मतलब वहां पे वर्टिकल वेलोसिटी तो एब्सेंट है, तो वहां पे वर्टिकल वेलोसिटी नहीं रहने वाला, यहां पे सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रहने वाला है। तो अगर मैं बात करूं y एक्सिस की, अगर मैं बात करूं y एक्सिस की, मान लो ये x एक्सिस हो गया और ये y एक्सिस हो गया, तो क्या होगा यहां पे? ध्यान से देखो, ध्यान से समझने की कोशिश करो, क्या ही होगा। सो मेरा जो फाइनल वेलोसिटी होगा y एक्सिस में वो जीरो हो जाएगा, और इनिशियल वेलोसिटी तो मेरे को पता ही है, that is u sin theta, है ना। इनिशियल वेलोसिटी तो मेरे को पता है, that is nothing but u sin theta, बराबर। ओके, देखो क्या मिलेगा, फर्स्ट इक्वेशन लगा दो, first equation consider equation one, first kinematics equation लगा दो। फर्स्ट काइनेमेटिक्स इक्वेशन लगाओगे क्या मिलेगा, देखो जरा, v is equals to u plus a t, that is vy uy ay, हाँ है ना। Vy क्या है, दैट इज जीरो, uy क्या है, u sin थीटा, और a क्या है, माइनस जी, क्योंकि ऊपर जा रहा है, इंटू टी ए, इसको नाम क्या देते हैं, T A, time of ascent, बराबर। अब ये माइनस जी इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, G T A is equals to U sine theta, हाँ है ना। यहां से टी ए क्या मिलेगा, टी ए मिलेगा मेरे को u sine theta by g, हाँ है ना। This is nothing but a time of ascent, this is nothing but a time of ascent. Clear, बात समझ में आ गई। अब टाइम ऑफ फ्लाइट ही निकालना है तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा भाई, इसका डबल, क्योंकि दोनों सेम होते हैं, टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट दोनों सेम है ना। अब दोनों सेम है तो इसका ही डबल कर दो, टाइम ऑफ फ्लाइट मिल जाएगा। तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हो जाएगा, इसको साइड में कर दो, क्या हो जाएगा देखो सारा टाइम ऑफ फ्लाइट, तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हो जाएगा, उसको हम लोग टीएफ से जनरली डिनोट करते हैं, टीएफ से, कैपिटल टीएफ से। That is twice the time of ascent या फिर twice the time of descent, जो लिखना चाहो लिख सकते हो, या फिर twice the time of ascent लिखो या फिर twice the time of descent लिखो, क्योंकि एसेंट और डिसेंट का दोनों टाइम क्या होगा, सेम होगा, हाँ या ना भाई? दोनों टाइम क्या होने वाला है, दोनों टाइम सेम होने वाला है, तो ट्वाइस कर दो, टाइम ऑफ एसेंट तो तुमने निकाला ही है ना, इसको ट्वाइस कर दो तो क्या मिलेगा, TF is equals to that is two U sine theta by g. This is nothing but a time of flight, this is nothing but a time of flight. Clear? बात समझा कैसे निकाला टाइम ऑफ फ्लाइट? एकदम इजी मेथड है। ओके, टाइम ऑफ, अब मुझे, मुझे कमेंट करके बताना what is time of descent का फॉर्मूला। ओके, मेरे को कमेंट करके बताना टाइम ऑफ, अगर तुमको, तुमने ध्यान से सुना है ना तो फटाक से तुम कमेंट करके बता सकते हो what will be the time of descent. मेरे को सब लोग टाइम ऑफ डिसेंट कमेंट करके बताना, कमेंट करके बताना, ओके, कि क्या होगा टाइम ऑफ डिसेंट। क्लियर? बात समझ में आ गई? समझ में आया सबको what is time of flight? Okay, this is nothing but a projectile का मोशन, प्रोजेक्टाइल का जो मोशन हो रहा है, प्रोजेक्टाइल मोशन हो रहा है, सॉरी एवरीवन, ओके, जो प्रोजेक्टाइल मोशन हो रहा है उसका जो टाइम है वो रहेगा that is two U sine theta by g. Clear? समझ में आया सबको? पक्का एवरीवन? ओके, सो यहां पे हम लोग ने स्टार्ट कर दिया प्रोजेक्टाइल मोशन। हम लोग ने क्या देख लिया, हम लोग ने उसका जनरल इक्वेशन देख लिया है, हम लोग ने टाइम ऑफ फ्लाइट देख लिया है। अभी हमको दो चीज और देखना है, that is the range and the height. Okay, so range और हाइट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ओके, सो आज का जो टॉपिक है हम लोग वहीं पे एंड करेंगे। अगर आपने वीडियो यहां तक देख लिया है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब तो करना ही करना है अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, क्योंकि सारा का सारा इलेवेंथ का वीडियो अवेलेबल है, ट्वेल्थ का वीडियो अवेलेबल है। ओके, सारा six, fifth, seventh, eight, nine, tenth सारा चीज यहां पे अवेलेबल है। तो अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो आपको video like, share and subscribe करना ही करना है। क्लियर एवरीवन? पक्का? चलो, सो बाय एवरीवन। ओके, सो पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो। आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today. Thank you so much.